हेलो नमस्ते, I am Deepali Goyal. स्वागत है आप सभी का Science Magic पर। तो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप सभी को मैंने बोला था कि हम लोग डिस्कस कर रहे हैं sscgd के पेपर को। sscgd में पूछे गए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को हम डिस्कस कर रहे हैं और मेरे पास लगभग 135 क्वेश्चंस हैं आपके लिए, जिसके अंदर मैं आपको दो पार्ट दे चुकी हूँ वीडियो के। आज हम मिल रहे हैं तीसरे पार्ट के अंदर, यानी कि आज हम उसी सीरीज़ को आगे बढ़ाएंगे जिसमें हम sscgd के क्वेश्चंस को देख रहे हैं। जितने भी हम क्वेश्चंस देख रहे हैं वो सारे के सारे आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप हरियाणा cet की तैयारी कर रहे हैं तो भी, और अगर आप रेलवे की तैयारी कर रहे हैं तो भी। यानी कि ओवरऑल अगर मैं किसी भी एग्जाम की बात करूं, कोई भी एग्जाम, सभी एग्जाम में लिखा होता है क्लियरली general science, और general science का मतलब होता है हर एग्जाम की साइंस लगभग मिलती जुलती है, यानी कि आपको सारे क्वेश्चंस को देखना होता है, स्पेशली हरियाणा वालों को, क्योंकि हरियाणा में जितने भी एग्जाम होते हैं उसमें क्वेश्चंस रिपीट होकर आते हैं, तो आप लोगों को प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ज़रूर देखने हैं, ठीक है। रही बात आप लोग बैच स्टार्ट करने की कर रहे हैं तो जल्द ही बैच स्टार्ट होगा, लाइव क्लासेस के स्टार्ट साथ स्टार्ट होगा, गारंटी है मेरी, ठीक है। तो थोड़ा सा इंतज़ार करो, ठीक है। थोड़ी सी आ, मुझे भी सेटिंग करनी पड़ेगी हर चीज़ की, क्योंकि लाइव क्लास लेना सिंपल सी बात नहीं है। तो लाइव क्लास का मैं भी सेटअप तैयार कर रही हूँ, तो आप थोड़ा सा मुझे समय दो। और देखिए जून में अप्रॉक्सीमेटली एग्जाम बोला गया है, तो cet का एग्जाम जून में है और दो महीने बहुत हैं। अगर हमें, अगर हम अच्छे से लग के तैयारी करेंगे तो दो महीने हमारे लिए इनफ होंगे साइंस की तैयारी करने के लिए। With questions practice, with topics, with detail discussion हम साइंस की तैयारी कर लेंगे दो महीने के अंदर अंदर। तो मुझे थोड़ा सा समय दो, आप लोगों की जल्द ही लाइव क्लासेस शुरू होंगी। हम हर एक साइंस के टॉपिक को डिटेल डिस्कशन के साथ समझेंगे, मैराथन क्लासेस लगाएंगे, सब लाइव चलेगा, टेंशन नहीं लेनी है, लाइव होगी, ठीक है। लाइव की तैयारी में ही लगी हूँ, इसीलिए आजकल आपको कम क्लासेस मिल रही है। चलिए तो शुरू करते हैं आज की सीरीज sscgd का पार्ट थ्री, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन हमने लास्ट टाइम हमने किया था ये वाला क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या था? निम्नलिखित में से कौन सा रोग मुख्यतः एडीज मच्छरों द्वारा फैलाए जाने वाले वायरस के कारण होता है? तो जब भी एडीज मच्छर का नाम दिखे तो हमने आपको डिस्कस किया है डेंगू को, है ना। डेंगू की बीमारी जो है वो एडीज मच्छर के द्वारा फैलती है। उसी तरीके से स्टूडेंट जीका बुखार जो है, जीका फीवर, जीका फीवर ये भी एडीज मॉस्किटो से ही फैलता है, ठीक है। एडीज मॉस्किटो की भी वैरायटी होती है, तो एक से जीका फैलता है, एक से डेंगू फैलता है, वो बात अलग है। लेकिन एडीज मॉस्किटो आपको याद रखना है क्या करता है, जीका बुखार भी करता है और डेंगू भी करता है। जबकि आपको याद होगा मलेरिया कौन करता है, मलेरिया मादा एनाफिलीज मच्छर करता है। कौन? मादा एनाफिलीज, यानी कि फीमेल एनाफिलस मॉस्किटो करती है, ठीक है। और मिनीमाटा रोग किससे जुड़ा है? मरकरी से, यानी पारे से जुड़ा है, ठीक है। पारे से क्या जुड़ा है? मिनीमाटा रोग, याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, यानी कि आज का पहला क्वेश्चन हमारे पास क्या है। देखिए क्वेश्चन है हमारे पास, जीव जंतुओं की संरचना, स्वरूप और पारिस्थितिक वितरण के वैज्ञानिक अध्ययन को डैश कहा जाता है। यानी कि ये बोल रहा है कि जब हम जीव जंतु यानी कि लिविंग एनिमल्स की संरचना यानी कि बॉडी शेप, स्वरूप यानी कि स्ट्रक्चर, पारिस्थितिक वितरण यानी कि किस तरीके से वो हमारी दुनिया में यहाँ वहाँ सेटल्ड है, यानी कि कोई कहीं रहता है कोई कहीं रहता है, डिस्ट्रीब्यूशन की बात कर रहे हैं। जब हम इन सब चीज़ों की स्टडी करते हैं तो उसे क्या कहते हैं? देखो जीव जंतुओं की स्टडी यानी एनिमल्स की स्टडी यानी जूलॉजी, जंतु विज्ञान ही होती है जीव जंतुओं की स्टडी। बॉटनी क्या होती है? वनस्पति विज्ञान, पौधों की स्टडी। छिपकली की स्टडी हो गई छिपकली विज्ञान यानी सोरोलॉजी, और नृजाति विज्ञान हो गया नृजातियों की स्टडी एथिनोलो, इथिनोलॉजी। लेकिन काम का क्या है आपका? जूलॉजी। जूलॉजी के फादर कौन है? तो आप सभी को याद होगा एरिस्टोटल ही हमारे बायोलॉजी के और जूलॉजी के फादर हैं, अरस्तु। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। बॉटनी के फादर कौन है? तो थियोफ्रेस्टस। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 19 हमारे पास। देखिए, किसी जीव के आधार युग्म अनुक्रम में परिवर्तन की प्रक्रिया क्या कहलाती है? बेस पेयर सीक्वेंस में परिवर्तन की प्रक्रिया क्या कहलाती है? देखो क्या होता है स्टूडेंट्स, ये कह, कहना क्या चाहता है। देखो कोई भी ऑर्गेनिज्म है, कोई भी ऑर्गेनिज्म है, ये जब मतलब जैसे जैसे इसकी जनरेशन आगे बढ़ेगी तो वैसे वैसे चेंजेस आते हैं कुछ। और चेंजेस क्यों आते हैं? क्योंकि बेस पेयर का मतलब क्या हुआ स्टूडेंट? बेस पेयर हमारा जो डीएनए होता है ना उसके अंदर बेस पेयर मौजूद होते हैं, ठीक है, जैसे कि काफ़ी सारे बेस पेयर होते हैं, वो, वो जो बेस पेयर होते हैं वो अपनी अरेंजमेंट बदलते रहते हैं। जैसे कि मेरे अंदर अलग बेस पेयर अलग तरीके से लगे हुए हैं, किसी और पर्सन के अंदर अलग तरीके से लगे हुए हैं, आपके अंदर अलग तरीके से लगे हुए हैं, इसीलिए हम एक दूसरे से अलग हैं। ये क्या बोल रहा है? ये बोल रहा है कि जैसे जैसे जनरेशन आगे बढ़ती है तो जीव के, किसी जीव के आधार युग्म अनुक्रम यानी बेस पेयर सीक्वेंस में जो चेंज आता है उसे क्या कहते हैं? तो जीव के बेस पेयर सीक्वेंस में जो चेंज आता है उसे बॉडी का चेंज कहते हैं, जो कि विद टाइम आता है, और उसे इवोल्यूशन कहते हैं। क्या कहते हैं? इवोल्यूशन यानी कि उत्परिवर्तन। अब देखो मान लो आपको ये क्वेश्चन नहीं आता, ठीक है, आपको नहीं पता कि भाई ये क्या होता है, मुझे तो क्वेश्चन ही नहीं समझ में आया, थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन है क्योंकि, ठीक है, तो कैसे करोगे? निस्तारण शब्द आपने कभी सुना ही नहीं होगा। परागण पोलिनेशन होता है जो कि पौधों में मिलता है, ठीक है, और आप अच्छे से जानते हो पॉलिनेशन क्या है, जब पौधों के अंदर मेल गैमीट जो है वो फीमेल गैमीट पे जाके गिरता है, एंथर से निकल के स्टिग्मा पे आके गिरता है, ये जो प्रोसेस होती है इसे बोलते हैं पॉलिनेशन। तो ये तो हो नहीं सकती। आयनीकरण तो हम केमिस्ट्री में पढ़ते हैं, आयनाइजेशन है ना, आयनीकरण जब किसी से, किसी में से आयन निकाला जाता है या डाला जाता है, किसी को कैटायन या एनायन बनाया जाता है, तो ये भी नहीं हो सकता, तो आंसर उत्परिवर्तन चला गया, ठीक है, उत्परिवर्तन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 24 हमारे पास क्या है। देखो ये क्वेश्चन नंबर जो है ना उल्टे सीधे है, इसका मतलब ये मत समझ लेना कि मैम को 1 2 3 4 काउंटिंग ही नहीं आती, ऐसा कुछ नहीं है भाई। ये क्वेश्चंस जो है मैंने डायरेक्टली पेपर से उठाए हैं, मतलब उन और उन सब का मिला के पीडीएफ बनाया है। ये पीडीएफ आपको टोटली पूरा का पूरा पीडीएफ आपको telegram channel पर मिल जाएगा, ठीक है, आप वहाँ पर देख सकते हैं, विद आंसर्स है, आप ये भी देख पा रहे हैं, ठीक है, और थ्योरी आपको डिटेल डिस्कशन आपको यहाँ पे मिल ही रहा है, तो आई होप कोई डाउट नहीं होना चाहिए। चलिए क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 24 हमारे पास क्या कहता है, निम्न में से कौन सा नियम यह कहता है, नियम यानी लॉ, कि दो वस्तुओं के बीच लगने वाला बल उनके द्रव्यमानों के गुणनफल के समानुपाती होता है? अरे वाह, सिंपल सा क्वेश्चन। ये क्या बोल रहा है? Which law state that the force acting between two bodies it is directly proportional to the multiplication of the masses of the bodies. क्या मतलब है? ये बोल रहा है कि कौन कहता है कि दो बॉडी के बीच में लगने वाला बल समानुपाती यानी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है उन दोनों बॉडी के मास के मल्टीप्लाई के। यानी कि अगर मान लीजिए ये एक बॉडी है, ठीक है, एक सेकंड, ठीक है, अगर मान लीजिए ये एक बॉडी है एम वन और ये एक बॉडी है एम टू। एम वन को ये देखो, एम टू जो है वो एम वन को खींच रही है अपनी तरफ एफ बल से, और एम वन भी तो एम टू को अपनी तरफ खींच रहा है एफ बल से। लेकिन हमारा गुरुत्वाकर्षण का नियम यानी लॉ ऑफ ग्रेविटेशन हमें कहता है कि ये जो एफ है ना, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है एम वन और एम टू के मल्टीप्लिकेशन के। और अगर मैं इसको पूरा कंप्लीट कर दूं तो ये कहता है फोर्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल तो होता है मास के मल्टीप्लिकेशन के, और इनवर्सली प्रोपोर्शनल यानी व्युत्क्रमानुपाती होता है इन दोनों के बीच की दूरी के स्क्वायर के। यानी कि ये हमारी बॉडी है एम वन, ये हमारी बॉडी है एम टू, और इन दोनों के बीच की दूरी है मान लीजिए आर। तो ये बोलता है कि बल जो होता है वो एम वन एम टू के तो गुणांक के गुणनफल होता है और आर के स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। यानी कि ये निकल क्या जाएगा, एफ का हम टोटल निकाले तो ये निकलेगा, ठीक है, इकट्ठे लिख दिया मैंने। और जब हम इस इनवर्स इस प्रोपोर्शनल के साइन को हटाते हैं तो यहाँ पर एक कांस्टेंट लगता है जिसे बोलते हैं गुरुत्वाकर्षण नियतांक यानी कि ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, जिससे कि फॉर्मूला आ जाता है क्या, एफ बराबर G M one M two by R square. ठीक है, ये फॉर्मूला निकलता है लॉ ऑफ ग्रेविटेशन से। तो आपको आंसर मिल गया होगा ग्रेविटेशन का नियम यानी गुरुत्वाकर्षण का नियम, law of gravitation is the right answer. ठीक है, इसके अलावा आपको दिख रहा है जड़त्व का नियम, लॉ ऑफ इनर्शिया, ये फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन है। संवेग परिवर्तन का नियम यानी कि मोमेंटम, चेंज इन मोमेंटम का लॉ जो होता है, आ, ये भी अलग है, यहाँ पर नहीं पढ़ा जाएगा। गति के नियम, गति के नियम तो आपको पता ही है, न्यूटन लॉ ऑफ मोशंस तीन है। ठीक है, चलिए, अच्छा संवेग परिवर्तन तो नहीं, लेकिन मैं बोल सकती हूँ संवेग संरक्षण जो है वो दूसरा नियम होता है न्यूटन का, law of conservation of momentum, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारे पास आ गया है, मनुष्यों में कुल सूत्रों के कितने युग्म होते हैं, यानी number of chromosomes in human. तो युग्म पूछे हैं उन्होंने, यानी जोड़े पूछे हैं तो तेईस होते हैं। ठीक है, और अगर क्वांटिटी पूछी होती तो छियालीस होती, ठीक है, क्योंकि जोड़ों में मिलते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन अगेन हमारे पास आ गया है। क्या है क्वेश्चन? निम्नलिखित में से कौन सा पारिस्थितिकी तंत्र का एक अजैविक घटक नहीं है, यानी कि इकोलॉजिकल सिस्टम का एक नॉन लिविंग कंपोनेंट नहीं है, एबायोटिक कंपोनेंट बोलते हैं अगर साइंटिफिक भाषा में मैं बोलूं, तो एबायोटिक कंपोनेंट नहीं है। तो आप खुद सोचो, जो ज़िंदा होगा वो बायोटिक होगा और जो मरा हुआ होगा यानी कि नॉन लिविंग होगा वो एबायोटिक होगा। तो खनिज पदार्थ यानी मिनरल्स, मिनरल्स तो एबायोटिक होते हैं, तो ये तो हो नहीं सकता। पवन हवा भी नहीं होती, तापमान टेम्परेचर भी नहीं होता, जीवित जीव लेस खुद ही बोल रहा है ये, यानी कि लिविंग ऑर्गेनिज्म, लिविंग ऑर्गेनिज्म तो बायोटिक होते हैं। अब सुनो ध्यान से, देखो हमारी दुनिया में बहुत सारे ऑर्गेन, हमारी दुनिया के परिस्थिति को बोलते हैं इकोसिस्टम, ठीक है, पारिस्थितिकी तंत्र हो गया ये हमारा पारिस्थितिकी तंत्र यानी इकोसिस्टम। इसके अंदर लिविंग कंपोनेंट भी होते हैं, क्या होते हैं, लिविंग कंपोनेंट भी होते हैं जिन्हें हम बायोटिक बोलते हैं, और नॉन लिविंग कंपोनेंट भी होते हैं जिन्हें हम एबायोटिक बोलते हैं। जरूरी ये दोनों हैं क्योंकि ये दोनों आपस में इंटरेक्शन करते हैं। अब मैं बात करूं बायोटिक की, तो बायोटिक में आ गई मैं, आप, पौधे, मछलियां, पक्षी, जानवर, ये सब बायोटिक में आ गए, ठीक है। नॉन लिविंग में कौन आ गया, तो देखो मैं हूँ, जैसे मैं कहाँ पे रहती हूँ, तो मैं हवा में रहती हूँ, हवा में सांस लेती हूँ, पानी पीती हूँ, ठीक है, बारिश होती है तो बारिश को महसूस करती हूँ। अगर मैं बात करूँ तापमान की, तो तापमान की वजह से मुझे ठंड सर्दी लगती है। मैं ज़मीन पे रहती हूँ तो लैंड भी मेरा एबायोटिक कंपोनेंट है, ठीक है। तो एबायोटिक कंपोनेंट वो कंपोनेंट होते हैं जैसे सनलाइट हो गई, ठीक है, सनलाइट भी एबायोटिक कंपोनेंट है, ठीक है, मिनरल्स हो गई, रॉक हो गए, ये सब एबायोटिक कंपोनेंट है। वह जो इंसान के लिए ज़रूरी है, इंसान या कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए ज़रूरी है और वो लिविंग ऑर्गेनिज्म उनसे इंटरेक्ट करता है, ठीक है। तो आपको आई थिंक ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? इनमें से गलत बात बतानी है, यानी रॉन्ग ऑप्शन चूज करना है। तो पहला ऑप्शन पढ़ते हैं, आमाशय से भोजन छोटी आंत में प्रवेश करता है। बिल्कुल सही बात है भाई, हम जानते हैं देखो कि हमारा जो मुंह होता है, हम जब खाना खाते हैं तो मुंह में खाना जाता है और मुंह से जाता है वो ईसोफेगस के अंदर, ईसोफेगस से जाता है हमारी पेट में यानी आमाशय में, स्टमक में, स्टमक से जाता है ये हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन होती है यहाँ पे, ठीक है, और स्मॉल इंटेस्टाइन से लार्ज इंटेस्टाइन में जाता है। आप जानते हैं सारी बातें। और बीच में अग्नाशय का खाना भी आता है और बीच में लीवर से भी आता है। तो आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, आमाशय यानी पेट से खाना कहाँ जा रहा है, स्मॉल इंटेस्टाइन के डिओडेनम में यानी ग्रसनी में। तो ये पॉइंट बिल्कुल करेक्ट है, गलत बताना था तो ये तो आंसर हो नहीं सकता। नेक्स्ट, लार में सेलेवरी लाइपेज नामक एक एंजाइम होता है जो स्टार्च को सरल शर्करा में विघटित करता है। बिल्कुल गलत, लार में होता है स्टूडेंट सेलिवरी लाइपेज नहीं होता, लाइपेज तो फैट का डाइजेशन करते हैं। लाइपेज नाम जहां पे भी दिखे ना वहां पर वसा की बात की जाती है। जब हम शर्करा की बात करते हैं तो वहां पर होता है सेलिवरी अमाइलेज। क्या होता है? सेलिवरी अमाइलेज। तो ये पॉइंट हो गया गलत। अच्छा, सेलिवरी अमाइलेज को एक और नाम से जाना जाता है, वो क्या है?
टाइलिन इसका नाम है और इंग्लिश में इसकी स्पेलिंग आती है P T Y L I N, P silent है, ठीक है। ये क्या करता है, हमारे स्टार्च का ब्रेकडाउन करता है हमारे मुंह के अंदर, ठीक है। चलिए अच्छा, तो ये क्वेश्चन, ये आंसर हो गया बिल्कुल करेक्ट। इसके अलावा बाकी ऑप्शन भी पढ़ लेते हैं। भोजन ग्रास नली ईसोफेगस के माध्यम से आमाशय में प्रवेश करता है, बिल्कुल ठीक है, मैंने ये अभी बताई थी ये बात कि ईसोफेगस से स्टमक में आएगा और स्टमक से स्मॉल इंटेस्टाइन में जाएगा, ठीक है। तो ग्रास नली बिल्कुल करेक्ट। अच्छा, ईसोफेगस में कोई भी क्या नहीं होती, कोई भी डाइजेशन नहीं होती, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट होती है, ठीक है, यानी कि चपा, चपाचप जो प्रक्रिया होती है ना वो चलती है। नेक्स्ट आता है कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा का पूर्ण पाचन छोटी आंत में ही होता है, बिल्कुल सही बात है। खाने का प्रॉपर डाइजेशन, कंप्लीट डाइजेशन कहाँ पे होता है, तो हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन में ही होता है, ठीक है। चलिए ये भी बिल्कुल करेक्ट है, तो आंसर चला गया option two will be the right answer. Next question आता है, किसी फूल के अंडाशय के अंदर छोटे मनके जैसी संरचना को क्या कहते हैं? फूल के अंडाशय के अंदर जो छोटे छोटे मनके होते हैं उन्हें क्या कहते हैं स्टूडेंट्स? तो उस, उन्हें बीजांड कहते हैं, यानी कि ओवरी कहते हैं, ठीक है, या मैं बोलूंगी ओव्यूल कहते हैं एक्चुअली, ठीक है, एग्जैक्ट वर्ड ओव्यूल आएगा, बीजांड यानी कि ओव्यूल। देखो ये चैप्टर मैं आपको करवा चुकी हूँ, फिर भी सुन लो। देखो क्या होता है, ये जो हमारा फूल होता है ना, उस फूल के अंदर ये होता है फीमेल पार्ट जो मैंने बना दिया, ये होता है स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी। ये जो गोल वाला भाग है ना, इसे बोलते हैं क्या, ओवरी यानी कि अंडाशय। इसे क्या बोलते हैं, अंडाशय। और अंडाशय के अंदर ना कई बार एक, कई बार दो क्या पड़े होते हैं, मन के जैसे, जैसे मोती होते हैं ना, वैसे वैसे कुछ स्ट्रक्चर पड़े होते हैं, इन्हें बोलते हैं बीजांड यानी कि ओव्यूल। इनके अंदर क्या होते हैं, इनके अंदर आ, मतलब यही बाद में बीज में कन्वर्ट हो जाते हैं, सीड में कन्वर्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो ओवरी जो होती है, ये जो ओवरी है ये बाद में फ्रूट बनाती है, और ये जो ओव्यूल है ये बाद में सीड बनाता है, इसीलिए इसका नाम है बीजांड, क्योंकि ये बाद में बीज बनाने वाला है, ठीक है। बाहरी दल क्या होता है, बाहरी दल बाहर कवर करने वाला, यानी कि पंखुड़ियां, पेटल्स हो गई और उसके नीचे सेपल्स हो गई, ये बाहरी दल हो गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन हमारे पास आता है, जेट इंजन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो जेट इंजन लीनियर मोमेंटम पे कार्य करता है। ये क्वेश्चन आपको याद रखना पड़ेगा, लीनियर मोमेंटम पे काम करता है जेट इंजन, ठीक है, कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम, ठीक है, सेकंड लॉ ऑफ मोशन। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर हमारे पास क्या कह रहा है ये ये क्वेश्चन कह रहा है डैश दो टर्मिनल वाला एक निष्क्रिय वैद्युत घटक है जो परिपथ में विद्युत प्रतिरोध उत्पन्न करता है। क्वेश्चन में बोल दिया क्या उत्पन्न कर रहा है, प्रतिरोध, तो वो क्या होगा, प्रतिरोधित होगा, यानी कि रेजिस्टेंस।
जो रेजिस्टेंट करे, मतलब करंट को फ्लो करने में दिक्कत क्रिएट करे, उसे क्या बोलते हैं? उसे रेजिस्टेंट, रेजिस्टर बोलते हैं, प्रतिरोधक बोलते हैं। ठीक है, कुछ इस तरीके से बनाते हैं हम। याद आया आप लोगों को? ये होता है हमारा रेजिस्टर, जो कि प्रतिरोधक का काम करता है। जैसे हम सड़क पे चल रहे हैं, सड़क पे ट्रैफिक मिलता है तो वो हमें रोकता है ना जाने से, <coughs> तो वो ट्रैफिक हमारे लिए क्या है? रुकावट है, एक तरीके से रेजिस्टर है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है नेक्स्ट हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन सा जहरीला पौधा नहीं है? ठीक है, तो ये आपको याद रखना पड़ेगा। पार्थेनियम एक जहरीला पौधा होता है, नेरियम ओलिएंडर भी एक जहरीला पौधा होता है, Calotropis, Calotropis white white colour का और पिंक पिंक कलर का होता है, पर्पल शेड भी आता है इसमें, वो भी एक जहरीला पौधा होता है। लेकिन ड्रेसिना क्या है? नॉन पॉइजनस प्लांट है। ठीक है, तो आंसर चला गया ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जीका वायरस रोग मुख्यतः मच्छरों की डैश प्रजाति द्वारा संचारित विषाणु के कारण होता है। तो क्लास शुरुआत किससे की थी मैंने? जीका फीवर से की थी, याद है? जीका बुखार की बात की थी मैंने। तो जीका बुखार किससे होता है? जीका वायरस से। और जीका वायरस फैलाता कौन है? एडीज मच्छर। डेंगू और जीका दोनों ही एडीज मच्छर के द्वारा ही फैलते हैं, याद रहेगी। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन के वन का दूसरा नाम है? के वन का दूसरा नाम पूछा है। विटामिन के को क्या बोलते हैं? फाइलोक्विनोन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फाइलोक्विनोन। क्लोटिंग ऑफ blood में, रक्त का थक्का जमाने में मदद करता है ये, तो आपको याद रखना है फाइलोक्विनोन किसका नाम है? विटामिन के का नाम है। ठीक है, रक्त का थक्का जमाने में और कौन कौन मदद करता है? तो कैल्शियम नाम का एक मिनरल यानी खनिज या मैं बोलूँ तत्व मदद करता है। इसके अलावा कुछ सेल्स होती हैं जिन्हें प्लेटलेट्स या बिंबाणु कहा जाता है, और इसके अलावा कुछ प्रोटीन होते हैं जो कि है प्रोथ्रोम्बिन, थ्रोम्बिन, फाइब्रिनोजन और फाइब्रिन। ये चार प्रोटीन्स हैं जो मदद करते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आता है हमारे पास, क्या है देखिए क्वेश्चन। क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा एक लोह खनिज है, यानी कि आयरन, लोह मतलब आयरन, आयरन का मिनरल है। तो मैग्नीज जो होता है वो आयरन का होता है, याद रखना है। जस्ता तो जिंक होता है, तांबा कॉपर होता है और बॉक्साइट एल्यूमिनियम का अयस्क होता है। ठीक है, तो आपको ये बात याद रखनी है। बॉक्साइट किसका होता है? एल्यूमिनियम का अयस्क, बहुत बात बताया है। तांबा कॉपर का नाम ही है, जस्ता जिंक को ही कहते हैं, और मैग्नीज जो होता है स्टूडेंट, मैग्नीज जो होता है, मैग्नीज एक अयस्क है जिसमें से आयरन निकलता है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आता है, ड्यूटेरियम और ट्रिटियम ड्यूटेरियम और ट्रिटियम निम्न है, ठीक है। ड्यूटेरियम और ट्रिटियम क्या होते हैं भाई? तो ड्यूटेरियम और ट्रिटियम दोनों ही हाइड्रोजन के आइसोटोप होते हैं, यानी हाइड्रोजन के समस्थानिक होते हैं। एक सेकंड ये क्वेश्चन कर लो, मुझे ऊपर वाले क्वेश्चन में आपको थोड़ा कुछ क्लियर करवाना है, ठीक है। तो हाइड्रोजन के समस्थानिक होते हैं, चाहे प्रोटियम कह लो, चाहे ड्यूटीरियम कह लो, चाहे ट्रिटियम कह लो, हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं कुछ इस तरीके से, H one one, H one two और एच वन थ्री। तो ये है प्रोटियम, ये ड्यूटीरियम, ये ट्रिटियम, ठीक है। तो हाइड्रोजन के समस्थानिक कितने होते हैं? तीन होते हैं। कौन कौन से? प्रोटियम, ड्यूटीरियम, ट्रिटियम। प्रोटियम के पास न्यूट्रॉन नहीं होता, ड्यूटीरियम से भारी जल बनता है और ट्रिटियम रेडियो एक्टिव होता है, ठीक है। अब आ जाइए ऊपर वाले क्वेश्चन पे। यहाँ पर थोड़ी सी दिक्कत है, मुझे लगता है टाइपिंग मिस्टेक है या सही ढंग से छिपा नहीं हुआ। मैग्नीज जो होता है वो तो एक तत्व होता है एम एन नाम का, तो इसका आंसर मैग्नीज भी बिल्कुल नहीं जाएगा। लोह का खनिज यानी कि आयरन का मिनरल कौन सा होता है स्टूडेंट? तो यहाँ पे आपको मैग्नीशिया मिल सकता है, ठीक है, मैग्नेटाइट मिल सकता है, तो आप उसे ठीक कर देंगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा डाउट में रहेगा, ये क्वेश्चन मुझे लगता है या तो आ, आपको बोनस मार्क्स देके गया होगा, अगर ये क्वेश्चन सही लिखा हुआ है तो इसने डेफिनेटली बोनस दिया होगा, नहीं तो फिर ये क्वेश्चन ही गलत है, ठीक है। या फिर हो सकता है कि मेरे पास जो पीडीएफ है उसमें गलत हो। तो मैग्नीज नहीं आएगा यहाँ पे, मैग्नीशिया या मैग्नेटाइट, हेमेटाइट हो गया, ठीक है। ये सब क्या है, आयरन के अयस्क होते हैं, तो ये याद रखनी है आपको बात, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। लास्ट क्वेश्चन आज का रहेगा हमारा, इंसान की आंख कैमरे की तरह होती है, बिल्कुल ठीक है, हम भी फोटो कैप्चर करते हैं। इसकी लेंस प्रणाली जिसे डैश कहा जाता है, प्रकाश संवेदी स्क्रीन पर प्रतिबिंबित प्रतिबिंब बनाती है, ठीक है। ये बोल रहा है क्या, इसकी लेंस प्रणाली, मतलब कि आप सभी जानते हैं हमारी आंख के अंदर क्या होती है, लेंस होता है, जो कि एक स्क्रीन के ऊपर इमेज बनाता है और उस स्क्रीन का नाम इसने पूछा जाता है, ठीक है। तो स्क्रीन का नाम क्या है स्टूडेंट, स्क्रीन को रेटिना बोलते हैं। देखो कुछ इस तरीके से हमारी आंख जो होती है वो होती है, यहाँ पर बीचों बीच यहाँ पे लेंस पड़ा होता है, तो यहाँ पर कोई भी लाइट आती है ना, मान लीजिए लाइट आई तो ये यहाँ पर पीछे इमेज बनाती है, तो इस पीछे वाले स्ट्रक्चर को बोलते हैं हम रेटिना। क्या बोलते हैं, रेटिना। तो प्रतिबिंब कहाँ पर बनता है, रेटिना पर बनता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो आज का क्वेश्चन, आज के क्वेश्चन हम यहीं पे खत्म करेंगे, मिलेंगे नेक्स्ट सेशंस में नए क्वेश्चंस के साथ। sscgd के अभी हमारे पास और भी क्वेश्चन बाकी हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं हमारे पास जो हमें अभी sscgd के करने हैं, ठीक है। तो मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए क्या करना है, पढ़ते रहना है, मुस्कुरा मुस्कुराते रहना है। और अगर आप इसी आ, मतलब इसी जो हमने किया है इसी आ, का पीडीएफ चाहते हैं, इसी क्वेश्चन सीरीज का पीडीएफ चाहते हैं तो ज़रूर मिलिएगा नेक्स्ट क्लास में। और पीडीएफ के लिए आप telegram channel को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। कोई भी डाउट, कोई भी क्वेरी होती है तो आप मुझे बता सकते हैं। इसके अलावा स्टूडेंट्स एक और बात कि जैसे ही sscgd आपकी ख़त्म होगी ना सीरीज़, वैसे ही अभी अभी I C A R I A R I की क्वेश्चन मतलब पेपर हुए थे अभी I C A R I A R I की, जिसके अंदर मैंने 28 फरवरी के आपको दोनों शिफ्ट के क्वेश्चंस दिए भी थे, बट वो इनकम्प्लीट थे क्योंकि ऑब्वियसली सारे क्वेश्चंस मुझ तक पहुंचे नहीं हैं। तो आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है, अगर किसी के पास भी I C A R I A R I के साइंस के पेपर हैं ठीक है, क्योंकि देखो अगर आपने एग्ज़ाम दिया है, आपने एग्ज़ाम दिया है तो आपके पास आपका पेपर आ चुका होगा अब तक ऑनलाइन, तो आप वहाँ से स्क्रीनशॉट लेकर या पीडीएफ मुझे सेंड कर सकते हैं साइंस का, ताकि मैं आपको उनको, उनके भी सॉल्यूशन दे पाऊँ, क्योंकि उसके अंदर काफ़ी अच्छे क्वेश्चन पूछे गए हैं, मेरे, मैंने देखे हैं कुछ क्वेश्चन। ठीक है, तो अगर आप में से किसी के पास भी I C A R, I A R I, R I के 2022 में हुए पेपर जो हैं वो अवेलेबल हैं, तो आप प्लीज़ मेरे टेलीग्राम पर जाकर उन्हें शेयर कर दीजिए। ठीक है, या फिर आप यूट्यूब पे मुझे, अ, कमेंट कर सकते हैं, मैं आप लोगों को, अ, पर्सनली रिप्लाई कर दूंगी। ठीक है, यूट्यूब पे कमेंट कर दीजिए अपनी टेलीग्राम आईडी को या अपना व्हाट्सएप नंबर को, तो मैं आपको पर्सनली, अ, रिप्लाई कर दूंगी। आप please I C A R, I A R I का अगर आपके पास पेपर है तो डेफिनेटली, अ, मुझे कॉन्टैक्ट करिए। ठीक है, तो आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए और, अ, बस take care, thank you, bye bye.